हमारे पिछले सत्र में हमने बीजीय व्यंजक के गुणन के उदाहरण देखे। मित्रों, इस सत्र में हम एक साधारण गलती की ओर नजर डालेंगे जो हम बीजीय व्यंजक को गुणा करते समय करते हैं। चलिए मैं आपसे एक प्रश्न पूछती हूँ। मान लीजिए कि हमारे पास यह दो एक पद है और हमें इन्हें गुणा करने को कहा गया है। सही विकल्प क्या है? सही विकल्प बी है। अब हम में से बहुत लोगों का उत्तर विकल्प ए आया होगा, लेकिन यह सही उत्तर नहीं है। चलिए देखते हैं क्यों। पिछले सत्र में हमने सीखा कि दो एक पदों को कैसे गुणा करते हैं। जब हम दो एक पदों को गुणा करते हैं, हम गुणांकों का एक समूह और बीजीय गुणनखंडों का या चरों का एक समूह बना लेते हैं। तो चलिए यह करते हैं। अब हमें केवल गुणांकों को साथ में गुणा करने की जरूरत है और बीजीय गुणनखंडों को साथ में गुणा करने की जरूरत है। हम गुणांकों को गुणा करते समय गलती नहीं करते, लेकिन बीजीय गुणनखंडों को गुणा करते समय हम अक्सर गलती कर देते हैं। हम देख सकते हैं कि x वर्ग y इधर दोनों में मौजूद है, तो इन बीजीय गुणनखंडों को गुणा करते समय हम x वर्ग y को ऐसे ही रख देते हैं और केवल z को गुणा कर देते हैं। तो हमें जो परिणाम मिलता है वह 21x वर्ग yz है। लेकिन ये बीजीय गुणनखंडों को गुणा करने का गलत तरीका है। बीजीय गुणनखंडों को गुणा करते समय हमें इस प्रकार समान चर के समूह बना लेने चाहिए उनके घात के साथ। अब हम इन समान चरों को उनकी घात के साथ एक दूसरे से गुणा कर देंगे। तो x वर्ग गुणा x वर्ग होगा x की घात दो जोड़ दो, जो है x की घात चार के बराबर। घातांक और घात के नियम के अनुसार है जो हमने छोटी कक्षा में पढ़ा था। इसी प्रकार y गुणा y हो जाएगा y वर्ग और z वैसे ही रहेगा। तो यह सही उत्तर है जो है विकल्प बी। इस सत्र में हमने एक साधारण गलती की ओर नजर डाली जो हम बीजीय व्यंजक को गुणा करते समय करते हैं।